भगवान शिव और माता पार्वती के विवाह की कथा बहुत रोचक है। ऐसा कहा जाता है कि पार्वती से विवाह रचाने के लिए भगवान शिव भूत प्रेत और के साथ बारात लेकर पहुँचे थे। आईए जाने शिव पार्वती विवाह की इस अनोखी कहानी के बारे माता पार्वती ने शिवजी को पती के रूप में पाने के लिए कठोर तपस्या भी की थी कहा जाता है कि माता पार्वती पूर्व जन्म में माता सती थी पौरानिक मान्यताओं के अनुसार माता पारवती पूर्व जन्म में राजा हिमवान और रानी मैनावती की पुत्री थी शिव जी को पाना इतना आसान नहीं था जिसके लिए माता पारवती ने कठोर तपस्या शुरू की यह देख शिव जी भी माता पार्वती की तपस्या से प्रसन्न हुए और उन्हें दर्शन देकर किसी राजकुमार के साथ विवाह करने की सलाह दी माता पारवती ने कहा कि वो मन में ही शिव को अपना पति मान चुकी हैं, इसलिए किसी और से विवाह करना उनके लिए असंभव है भगवान भोले नाथ अपने प्रती पार्वती का इतना प्यार देख कर उनका मन पिघल गया, जिसके बाद वे पार्वती से विवाह के लिए तैयार हो गए शिव जी माता पार्वती से विवाह रचाने के लिए पहुँचे तो उनके साथ भूत प्रेतों की बारात लेकर पहुँचे भगवान शिव भस्म से श्रंगार किये हुए बारात में पहुँचे थे और उन्होंने हड़ियों की माला पहनी हुई थी भगवान शिव की ऐसी अनोखी बारात देखकर सभी डर गए और हैरान रह गए पारवती की माता मैनावती ने जब शिव जी को देखा, तो विवाह से साफ इनकार कर दिया था माता पार्वती ने शिवजी से प्रार्थना की और कहा कि वह विवाह के रीती रिवाजों के अनुसार ही तैयार होकर आए जब शिवजी दूलहा बनकर तयार हो गए, तो उनका दिव्य रूप देखकर सभी हैरान रह गए, जिसके बाद रानी मैनावती भी विवाह के लिए राजी हो गई इसके बाद भूत प्रेत, सभी देवता, सृष्टी के रचायिता ब्रह्मा जी